हलो फ्रेंट्स मैं पायल आपका मेली चैनल कुकवित पायल में बहुत-बहुत स्वागत है आज में बनाने जारी हूँ कुंद्रो की भुंजिया यह बहुत ही आसानी से जटपट बनने वाली सबजी है और बहुत ही कम इंग्रीडियंस में बहुत ही अच्छी सबजी बनकर त और हम मसाले में लेंगे हल्दी पाड़र आधी चोटी चमज सबजी मसाला पाड़र आधी चोटी चमज गरम मसाला पाड़र एक हरी मिर्च और एक चोटी चमज जीरा नमक हम स्वादन उसाल लेंगे और सरसो का तेल हमने कड़ाई को गरम होने के लिए रख दिया था अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े शमज सरसो का तिल इसे थोड़ी तिर गरम होने देंगे गैस के फ्लेम को हम मिडियम रखेंगे हमारे तिल गरम हो गया है अब हम इसमें डालेंगे जीरा अब हम डालेंगे हरिमेश जीरा को चटकने तक इसे चला लेंगे अब हम इसमें डालेंगे कुंद्रू इसे अच्छी तरह से चला लेंगे इसे हलका सॉफ्ट होने तक चला लेंगे इसे पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं करना है बस हलका सॉफ्ट होने पर हम मसाले डालेंगे ये देखिए हलका सॉफ्ट हो गया है हमारे कुंद्रू अब हम इसमें मसाले डालेंगे सबसे पहले हम डालेंगे हल्दी पौडर, सबजी मसाला पौडर, फिर हम डालेंगे गरम मसाला पौडर अब हम इन सब को अच्छी तरह से चला लेंगे इसे एक दू सेकंड चला लेंगे इसके बाद हम डालेंगे स्वादनुसा नमक इसे भी चला लेंगे थोड़ी देर इसे एक दू सेकंड चलाना है एक दू सेकंड चलाने के बाद अब हम इसको ढखकर 5-7 मिनिट के लिए लोग फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे 5-7 मिनिट हो गया है ये देखिए हमारी सबजी रेडी हो गई है इसका कलर भी चेंज हो गया है चलिए अब हम इसे प्लेट पर निकाल लेते हैं ये देखिए हमारी कुंद्रो की सबजी बन के तयार हो गई है आप इसे रोटी पराठे चावल के साथ खा सकते हैं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इससे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिये के बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें थैंक यू